Hello everyone, this is Rajan. Well guys, इस वीडियो में हम देखेंगे ऑप्शन की एक स्ट्रैटेजी है जिसे straddle strategy कहते हैं। बहुत सारी आपको वीडियो मिल जाएंगी, इसमें ये बताया गया कि straddle strategy होती क्या है, लेकिन इसी वीडियो में हम ये भी देखेंगे इसके साथ कि, कि इस स्ट्रैटेजी को आप लाइव मार्केट में यूज़ कब कर सकते हैं, कौन सा price action चार्ट पे बन रहा हो उस जगह आपको जो है straddle को यूज़ करना चाहिए, ये भी हम इस वीडियो में देखेंगे। इसके साथ हम ये भी देखेंगे कि straddle जो है दो तरह के होते हैं, एक लॉन्ग straddle होता है, एक शॉर्ट, शॉर्ट straddle होता है। तो लॉन्ग straddle का यूज़ कब करना चाहिए, शॉर्ट straddle का यूज़ कब करना चाहिए, ये सारी चीज़ें हम इस वीडियो में देखेंगे। बात कर लें option strategy की, तो option strategy कई तरह कई तरह की होती है। straddle strategy होती है, स्ट्रैंगल होती है, कॉल स्प्रेड्स होती है, पुट स्प्रेड होती है, आयरन कॉन्डोर होती है, है आयरन फ्लाई होती है एंड जेड लिजार्ड। तो काफ़ी तरह की जो होती है option strategy होती है। तो हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में वन बाय वन हर एक स्ट्रैटेजी के बारे में डिटेल्स देखेंगे कि ये स्ट्रैटेजीज होती क्या है और इनका यूज़ किस तरीके से करते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है गाइस कि हम स्ट्रैटेजी के बारे में तो जान लेते हैं, लेकिन उनका यूज़ कब करना चाहिए, कैसे करना चाहिए, वो हमें कोई भी यूट्यूब पे नहीं बताता है। तो मैं अपनी आने वाली हर एक वीडियो में वन बाई वन हर एक स्ट्रैटेजी के बारे में आपको बताऊंगा कि उनका यूज़ कैसे करना चाहिए और वो होती क्या है। इस वीडियो में हम straddle strategy के बारे में देखेंगे कि straddle strategy जो है वो होती क्या है और उसका यूज़ जो है हम कहाँ कहाँ कर सकते हैं। थोड़ा सा हम ब्रीफ और लेंगे इसमें कि ऑप्शन क्या होता है। बेसिकली हम option buying जो हम सुनते हैं, काफ़ी लोग आजकल जो है option trading करते हैं, लेकिन ऑप्शन के बारे में उनको उतनी डिटेल पता नहीं है। तो इसमें हम डिटेल नहीं रखेंगे ऑप्शन के बारे में। अगर आप चाहते हैं कि मैं ऑप्शन पे एक डिटेल वीडियो बनाऊँ, डेफिनेटली आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। थोड़ा सा मैं ब्रीफ लूँगा, एक छोटा सा एक्सप्लेनेशन दूंगा कि आपको कि ऑप्शन में मेनली हम करते क्या हैं। नाउ अब अगर आप देखें मेरी स्क्रीन पे, हम ऑप्शन में दो तरह की चीज़ें होती हैं, एक हमारा होता है कॉल, एक हमारा होता है पुट। कॉल हम दोनों तरह से करते हैं, या तो बाइंग करते हैं या फिर सेलिंग करते हैं। Now call को बाय कब करते हैं? जब हमें लगता है, हमारा जो व्यू होता है कि मार्केट ऊपर जा सकती है, तब हम कॉल को बाय करते हैं, या फिर हमें लगता है कि मार्केट नीचे जा सकती है, तब इसी कॉल को हम क्या करते हैं, शॉर्ट करते हैं। Now put buy कब करते हैं? पुट बाय तब हम तभी करते हैं जब हमारा व्यू जो होता है कि मार्केट यहाँ से जो है नीचे जा सकती है, तब हम पुट को बाय करते हैं। या फिर पुट को हम सेल भी करते हैं। पुट को सेल कब करते हैं? जब हमारा व्यू जो होता है कि मार्केट जो है ऊपर या फिर साइडवेज रह सकती है। तो इस तरीके से हम कॉल और पुट को बाय करते हैं। ना जो लोग option buying करते हैं उसे ऑप्शन बायर कहते हैं, यानी जो कॉल और पुट को बाय करते बाय करते हैं वो ऑप्शन बायर होते हैं, और जो इनको सेल करते हैं उनको ऑप्शन राइटर भी कहते हैं या फिर ऑप्शन सेलर कहते हैं।
बेसिकली जो option buying करते हैं वो प्रीमियम, एक जो प्रीमियम होता है किसी भी स्ट्राइक price का, उस प्रीमियम को पेड करते हैं और जो भी ऑप्शन सेलर्स होते हैं वो उन प्रीमियम को कलेक्ट करते हैं। तो ये थोड़ा सा ब्रीफ है कि, और इसमें और भी काफ़ी सारी चीज़ें हैं कि स्ट्राइक price कैसे चूज़ करते हैं, कौन सा स्ट्राइक price लेना चाहिए, कौन सा ऑप्शन हमें बाय या सेल करना चाहिए, चार्ट को किस तरीके से देखना चाहिए। तो अगर आप इस पर डिटेल वीडियो एक चाहते हैं कि ऑप्शन पे एक डिटेल वीडियो बनाऊँ तो आप डेफिनेटली मुझे कमेंट कर सकते हैं। नाउ तो बढ़ते हैं अपने टॉपिक की तरफ कि straddle strategy होती क्या है और इसका यूज़ हम जो है कैसे कर सकते हैं। सबसे पहले कि straddle जो स्ट्रैटेजी होती है वो होती क्या है। अगर मैं आपको बताऊं, अगर आप चार्ट पे देखें, सपोज़ मार्केट जो है, अब जो straddle strategy है दो तरह की होती है हमारी। एक होती है लॉन्ग स्ट्रैटेजी, लॉन्ग straddle, एक होती है हमारी short straddle. Now long straddle क्या होता है, हम एक इसमें हम क्या करते हैं, सपोज कोई भी एक पॉइंट है, उस पॉइंट पर हमें लगता है कि यहाँ से जो मार्केट है या तो बहुत तेज़ी से ऊपर जा सकती है या फिर बहुत तेज़ी से नीचे जा सकती है। तो स्ट्रैंगल स्ट्रैटेजी में हम क्या करते हैं, सॉरी straddle strategy में हम क्या करते हैं, सेम स्ट्राइक price का कॉल और पुट दोनों ही बाय या सेल करते हैं। जब हम किसी भी सेम स्ट्राइक price का कॉल एंड पुट बाय या सेल कहते करते हैं तो उसको हम straddle strategy कहते हैं ना। जब हम उसको बाय करते हैं सेम स्ट्राइक price के कॉल और पुट दोनों को जब हम बाय करते हैं तो उसको लॉन्ग straddle कहते हैं, और जब हम सेम स्ट्राइक price के कॉल और पुट को सेल करते हैं तो उसको शॉर्ट straddle कहते हैं। Now long straddle कब यूज़ करना चाहिए, शॉर्ट straddle कब यूज़ करना चाहिए। ना पहले सबसे बात कर लेते हैं कि लॉन्ग straddle का यूज़ कब करना चाहिए, फिर हम इसको लाइव चार्ट पे भी देखेंगे कि लाइव चार्ट पे किस तरीके से आपका ये ट्रेड बन सकता था अगर आप Banknifty या Nifty में ट्रेड करते हैं। सपोज हम पहले बात कर लेते हैं लॉन्ग straddle का यूज़ कब कर सकते हैं। अगर आपको लगता है मार्केट जो है इस एक पॉइंट पे मार्केट जो है ट्रेड कर रही है, यहाँ से आपको आपका जो व्यू है यहाँ से या तो मार्केट बड़ी तेज़ी से ऊपर जा सकती है या बड़ी तेज़ी से नीचे जा सकती है। जब मार्केट में किसी भी एक डायरेक्शन में एक अच्छा मूव आने वाला होता है, आपको ये लगता है कि एक तरफ का ए, एक तरफा मूव आने वाला है, तो आप उस समय क्या करते हैं, लॉन्ग straddle करते हैं। मीन्स कि सेम स्ट्राइक price के कॉल एंड पुट को बाय करते हैं। किस तरीके से बाय करते हैं वो हम चार्ट पे देखेंगे ना। शॉर्ट straddle का यूज़ कब करते हैं हम? शॉर्ट straddle का यूज़ तब करते हैं जब आपको लगता है कि मार्केट जो है किसी भी एक पॉइंट के आसपास ही जो है मूवमेंट कर, करती रहेगी, यानी ऊपर जाएगी फिर नीचे आएगी फिर ऊपर जाएगी और लगभग उसी के आसपास उसकी क्लोजिंग हो सकती है, यानी मार्केट का कोई डायरेक्शन ना हो, तब हम यूज़ करते हैं शॉर्ट straddle का। अब इसको हम चार्ट पे समझेंगे कि चार्ट पे हम किस तरीके से इसका यूज़ कर सकते हैं। तो अगर मैं आपको Banknifty का चार्ट दिखाऊं, अगर आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो, तो ये हमारे पास Banknifty का चार्ट है पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे। अब हमें शॉर्ट straddle और लॉन्ग straddle का यूज़ कब करना चाहिए था। सपोज़ अभी जो मार्केट का रेट चल रहा है, अगर आप यहाँ पे देखें अभी जो मार्केट का रेट चल रहा है कहीं ना कहीं seven thirty seven thousand six hundred के आसपास चल रहा है। सपोज़ आपका व्यू है कि मार्केट जो है इसी के आसपास जो है वो पूरे दिन रहेगी, तो आप क्या करेंगे, इस केसेस में आप शॉर्ट straddle strategy का यूज़ करेंगे। उस केस में क्या करेंगे आप कि अभी करंट price है मार्केट का thirty seven thousand six hundred के आसपास, तो आप क्या करेंगे thirty seven thousand six hundred का कॉल और पुट दोनों को शॉर्ट करेंगे। अगर आपका व्यू है कि मार्केट यहीं पे जो है टाइम स्पेंड करके यहीं के आसपास थोड़ा बहुत ऊपर नीचे जो है क्लोजिंग कर देगी, कोई भी डायरेक्शन नहीं होगा, तो उस केसेस में आप क्या करेंगे, शॉर्ट straddle strategy का यूज़ करेंगे, जिसमें आप क्या करेंगे सेम स्ट्राइक price का, सपोज आपको अगर एग्जांपल दूं कि thirty seven thousand six hundred का आप कॉल और पुट दोनों को शॉर्ट करेंगे। लेकिन इसमें काफ़ी एक इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपको ध्यान रखना है। सपोज़ मार्केट, अब आपको शॉर्ट straddle का यूज़ कहीं भी नहीं करना है, आपको क्या करना है, अगर मार्केट ने एक अच्छा खासा जो है मूव दिखा दिया है, उसके बाद क्या करती है मार्केट जो है पॉज लेती है, तो एक अच्छे मूव के बाद आप इस स्ट्रेटजी का यूज़ करेंगे, क्योंकि उसके बाद मार्केट जो है एक पॉज लेती है। तो जब एक अच्छा मूव हो जाता है मार्केट में, उसके बाद आप शॉर्ट straddle strategy का यूज़ कर सकते हैं। उसमें क्या होता है, मार्केट जो है एक ही लेवल पे कई दिनों तक कंसोलिडेट करती है। अगर मैं आपको एग्जांपल दिखाऊं Banknifty का, तो Banknifty में कई दिनों से एक अच्छा मूव होने के बाद Banknifty जो था एक लेवल पे जो था कई दिनों से होल्ड कर रही थी। Banknifty ने क्या किया था, पहले एक अच्छा मूव दिया था, उसके बाद Banknifty जो था, Banknifty जो थी कई दिनों से एक ही लेवल पे कई दिनों से ट्रेड कर रही थी। तो कभी भी आपको शॉर्ट straddle का यूज़ करना है जब मार्केट एक अच्छा खासा मूव दे चुकी हो, चाहे अपसाइड या फिर डाउन साइड, उसके बाद मार्केट क्या करती है, वो नीचे के लेवल पे या तो पॉज ले सकती है या फिर वो ऊपर के लेवल पे पॉज ले सकती है। तो इस केसेस में आप जो है शॉर्ट straddle का यूज़ कर सकते हैं, यानी सेम स्ट्राइक price के कॉल और पुट दोनों को शॉर्ट कर सकते हैं। नाउ आपको लॉन्ग straddle का यूज़ कब करना चाहिए? लॉन्ग straddle में हम सेम स्ट्राइक price का, सपोज अभी मार्केट का जो करंट price चल रहा है thirty seven thousand six hundred के आसपास चल रहा है, और हमें लगता है कि यहाँ से मार्केट जो है या तो एक तरफा ऊपर की तरफ जाएगी या फिर एक तरफा नीचे की तरफ जाएगी, तो इस केसेस में हम क्या करते हैं, लॉन्ग straddle strategy का यूज़ करते हैं, जिसमें हम क्या करते हैं सेम स्ट्राइक price का यानी thirty seven thousand six hundred का कॉल और पुट दोनों को बाय करते हैं। अब यहाँ से अगर मार्केट अच्छा खासा ऊपर जाती है तो जो हमारे कॉल का प्रीमियम होगा बड़ी तेज़ी से बढ़ेगा, लेकिन इसी के अगेंस्ट जो हमारा पुट का प्रीमियम होगा वो कम होगा। अब इसमें जो हमें चीज़ें ध्यान रखनी है लॉन्ग straddle बनाते वक्त, वो हमें ये ध्यान रखना है कि आपको जो स्ट्राइक price चुनना है, जो प्रीमियम चूज़ करना है वो हंड्रेड, अगर आप Banknifty में ट्रेड करते हैं, Banknifty में ट्रेड करना चाहते हैं लॉन्ग straddle का यूज़ करके, तो आपका जो प्रीमियम होना चाहिए सौ रुपये से ज़्यादा का नहीं होना चाहिए, यानी हंड्रेड से ज़्यादा का प्रीमियम आपको चूज़ नहीं करना है अगर आप लॉन्ग straddle का यूज़ करते हैं तो। इस केस में क्यों करना चाहिए? सपोज़ अगर आपने यहाँ पे लॉन्ग straddle बनाया, सपोज़ मार्केट ने यहाँ से एक अच्छा खासा मूव जो है ऊपर की तरफ दिखा, तो सौ रुपये का जो कॉल होगा उसकी वैल्यू तो बड़ी तेज़ी से बढ़ जाएगी। अगर मार्केट जो है हज़ार पाँच सौ पॉइंट ऊपर चली जाती है तो जो सौ रुपये का कॉल है वो बड़ी तेज़ी से चार सौ पाँच सौ तक हो जाएगा। लेकिन वहीं जो पुट की वैल्यू होगी वो ज़्यादा से ज़्यादा सौ से जीरो हो सकती है। तो जो आपका रिस्क होगा मिनिमम मैक्सिमम वो सौ रुपये का होगा, लेकिन आपका जो प्रॉफिट होगा वो अनलिमिटेड सौ से ज़्यादा होगा, यानी दो सौ, तीन सौ, चार सौ तक हो सकता है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है कभी भी लॉन्ग straddle बनाते वक्त कि जो आपका प्रीमियम है वो हंड्रेड से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अगर आप जितना बड़ा प्रीमियम चूज़ करेंगे उतना ही आपका रिस्क जो है वो ज़्यादा होगा। तो इस केसेस में क्या होगा कि अगर आपका लॉस भी होता है, मार्केट ऊपर भी जाती है, तो आपका मैक्सिमम जो पुट है वो जीरो तक हो सकता है, यानी हंड्रेड रुपये का रिस्क रहेगा। लेकिन इसी एक, आ, इसी के अगेंस्ट जो है आपका जो टारगेट है वो काफ़ी ज़्यादा हो सकता है, यानी प्रॉफिट जो है उसमें अनलिमिटेड होगा। ना लॉन्ग straddle का भी यूज़ करना है। सपोज मार्केट जो है कई दिनों से एक पॉज में है, मार्केट कई दिनों से एक पॉज में है, पॉज के बाद जब वो किसी भी डायरेक्शन में या तो अपसाइड या फिर डाउन साइड, जब वो किसी साइड ब्रेकआउट देती है, ब्रेकआउट के केसेस में हम लॉन्ग straddle का यूज़ करते हैं। सपोज यहाँ पे मैंने एक ट्रेड लिया, यहाँ से अगर मार्केट जो है अच्छी खासी या फिर नीचे गिर सकते हैं या फिर यहाँ से वापस तगड़े से ऊपर जा सकती है, तो इस केसेस में हम लॉन्ग straddle का यूज़ कर सकते हैं जब मार्केट कई दिनों से एक पॉज में हो, पॉज के बाद उसमें एक अच्छा मूवमेंट आता है। तो सिंपल स्ट्रेटजी है, आपको क्या करना है, लॉन्ग straddle में आप सेम स्ट्राइक प्राइस का पुट और कॉल दोनों बाय करते हैं, लेकिन इसमें जो शर्त है वो ये है कि आपका जो प्रीमियम होना चाहिए वो हंड्रेड रुपये के आसपास होना चाहिए। Now short straddle में हम क्या करते हैं कि हम जो है सेम स्ट्राइक प्राइस का कॉल और पुट दोनों को शॉर्ट करते हैं। इसमें क्या होता है, अगर मार्केट जो होती है एक ही रेंज में कई दिनों से बनी रहती है तो उसका प्रीमियम जो होता है ड्यू टू थीटा डी के यानी टाइम वैल्यू के कारण उसका जो प्रीमियम होता है वो धीरे धीरे कम हो जाता है और जो आपका प्रॉफिट उसी उसी से बनता है। अगर मार्केट जो है किसी भी डायरेक्शन में नहीं जाती, एक ही पॉइंट पर वो क्लोज कर देती है तो। तो अगर मार्केट कई दिनों से अप ट्रेंड में है या फिर कई दिनों से डाउन ट्रेंड में है तो उसके बाद आपको शॉर्ट straddle का यूज़ करना है। अगर मार्केट कई दिनों से साइडवेज है तो साइडवेज के बाद अगर वो ब्रेकआउट देती है, चाहे अप साइड हो चाहे ब्रेकडाउन देती है डाउन साइड में, उस केसेस में आप जो है लॉन्ग straddle का यूज़ कर सकते हैं। नाउ अब हम straddle का यूज़ क्यों करें? हम सिंपल कॉल या फिर पुट बाय कर सकते हैं अगर हमें पता हो, या फिर शॉर्ट करते हैं डायरेक्ट कर सकते हैं अगर हमें पता है मार्केट जो मार्केट जो है साइड में रह सकते हैं तो हम कॉल या पुट शॉर्ट कर सकते हैं। नाउ इसका एक फ़ायदा ये है कि अगर आप कॉल और पुट दोनों को बाय या सेल करते हैं तो जो आपकी पोजीशन होती है वो हैज होती है। सपोज मार्केट में अचानक कोई एक ऐसा मूवमेंट आ जाता है या फिर अपसाइड या फिर डाउन साइड, तो उस केसेस में आपका जो capital होता है वो सेव होता है। तो इससे जो हमारा पोजीशन होता है वो हैज हो जाता है। इसलिए ये जो स्ट्रेटजीज़ हैं ऑप्शन की स्ट्रैटेजीज जो हैं वो काफ़ी लोग यूज़ करते हैं। अगर इस वीडियो पे सपोज इस वीडियो पे हंड्रेड लाइक्स आ जाते हैं तो नेक्स्ट वीडियो जो होगी हमारी स्ट्रैंगल के ऊपर कि स्ट्रैंगल स्ट्रेटजी क्या होती है। अभी हमने सीखा है straddle strategy, नेक्स्ट वीडियो में हम ये देखेंगे स्ट्रैंगल स्ट्रेटजी होती क्या है, उसका यूज़ कब करना चाहिए, चार्ट पे देखेंगे कि आ, किस तरीके से आप उसका यूज़ कर सकते हैं स्ट्रैंगल स्ट्रेटजी का। तो इस वीडियो में इतना ही गाइज। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें एंड शेयर करें, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और अगर आपको फिर भी कोई डाउट्स है ऑप्शंस को लेकर या फिर चार्ट्स को लेकर या फिर किसी भी stocks के बारे में या इंडेक्स के बारे में कोई भी डाउट हो तो आप डेफिनेटली मुझसे पूछ सकते हैं, मैं उसका आंसर ज़रूर दूंगा गाइस। तो okay guys, we will meet in next video. Till then good bye, thanks for watching guys.